Universe में एक ऐसी फोर्स है जिसकी वजह से हम सब बंधे हुए हैं और ये फोर्स बहुत ही मिस्टीरियस फोर्स है। मज़े की बात यह है कि ये जो फोर्स है वो इतनी स्ट्रांग है, फिर भी हम लोग उसको बहुत टाइम तक डिटेक्ट नहीं कर पाए। इनफैक्ट आज भी हम लोग बहुत अच्छे तरीके से उस चीज़ को देख नहीं पाते। शायद आप लोगों को आइडिया लग गया होगा, मैं बात कर रहा हूँ डार्क मैटर के बारे में। डार्क मैटर के बारे में मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हैं जिसमें बताया कि डार्क मैटर किन किन चीज़ों का बना हो सकता है। लेकिन इस वीडियो में सबसे पहले डार्क मैटर का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दूंगा और फिर एक ऐसा कैंडिडेट बताऊंगा जो कि बहुत अच्छे से डार्क मैटर के प्रॉपर्टी को सूट तो करता है, साथ ही साथ बहुत अच्छे एक्सप्लेनेशन देता है और बहुत ही स्ट्रेंज बिहेवियर भी शो करता है। तो सबसे पहले डार्क मैटर के बारे में बात करते हैं। पूरा universe अराउंड 25 टू 26% जो है वो डार्क मैटर का बना हुआ है। तो जो भी हम लोग स्टार, गैलेक्सी और ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, ये मैटर है लेकिन ये डार्क मैटर नहीं है। ऑब्वियसली डार्क मैटर लाइट से इंटरेक्ट नहीं करता। तो ये जो डार्क मैटर है ये किस चीज़ का बना हुआ है, इसके ऊपर अराउंड 300 मॉडल्स है कि डार्क मैटर किस चीज़ का बना हो सकता है। लेकिन मैं पर्सनली जिस चीज़ के ऊपर काम कर रहा हूँ वो है scalar field dark matter. So basically एक स्केलर फील्ड होता है एंड डार्क मैटर उसका बना हुआ है जो बहुत सिंपलिस्टिक है। लेकिन जब स्केलर फील्ड के अंदर भी हम लोग जाते हैं और देखने लगते हैं अलग अलग प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से कि वो क्या चीज़ होनी चाहिए जो हर चीज़ प्रॉपर्टी के डार्क मैटर को सेटिस्फाई कर रही है, तो वो होती है Bose Einstein condensate. Bose Einstein condensate के बारे में आप में से बहुत लोगों को पता होगा। ये एक फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है जो कि बहुत ही बिजार नेचर शो करता है। लिक्विड हीलियम को जब बहुत ही ठंडे टेम्परेचर पर ले आते हैं around the fraction of kelvin, तब वो बोस-ऐनस्टीन कंडेंसेट के फॉर्म में आता है और फिर वो बहुत ही एक्सट्रीम बिहेवियर शो करता है जो कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं। लेकिन ये बोलना कि dark matter Bose Einstein condensate है क्या सही है? इनफैक्ट अगर किसी ने बोस-ऐनस्टीन कंडेंसेट पढ़ा है तो ये क्वेश्चन कर सकता है कि इसके लिए तो बहुत ही लो टेम्परेचर चाहिए एंड डार्क मैटर क्या सही में इतने कम टेम्परेचर में काम करता है? बिकॉज गैलेक्सी तो स्टार से भरी हुई होती है और स्टार में काफ़ी ज़्यादा हीट जनरेट करता है, तो क्या उसके आसपास डार्क मैटर सस्टेन कर सकता है? इसका आंसर है कि डार्क मैटर के सस्टेन करने के लिए जो टेम्परेचर चाहिए, जिसे हम लोग क्रिटिकल टेम्परेचर कहते हैं, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसके मास के। इसका मतलब है कि अगर कोई डार्क मैटर पार्टिकल है तो उसका मास जितना ज़्यादा कम होगा उसके फ्लूइड यानी कि बोस-ऐनस्टीन कंडेंसेट में रहने के उतने ज़्यादा चांसेस हैं। तो अगर हम लोग ये एस्टिमेट लगाएं तो ये जो डार्क मैटर है इसका मास होना चाहिए ten to power minus twenty two electron volt. ये इतना कम है कि इलेक्ट्रॉन, जिसको हम लोग सबसे लाइट पार्टिकल में से एक मानते हैं, उसका 0.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के पास है। जस्ट इमेजिन 0.5 into ten to the power six electron volt mass है इलेक्ट्रॉन का, और हम लोग बात कर रहे हैं ten to the power minus twenty two electron volt, जो कि लाइट एक्सियंस उस कैंडिडेट को फिट करते हैं।
अब मैं इतनी एक्सट्रीम चीज़ें क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि ऐसा पार्टिकल एग्जिस्ट करना जिसका मास इतना कम है, कितना कम लाइकलीहुड है। बट अगर हम लोग इसी डार्क मैटर को अलग अलग प्रॉपर्टीज में रखें अलग अलग ऑब्जर्वेशन के साथ मैच करें तो एक्चुअली ऑब्जर्वेशन के साथ अच्छी मैचिंग आ रही है। सो, सबसे पहले कोर कस्प प्रॉब्लम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है जो सबसे फेमस डार्क मैटर मॉडल है लैम्बडा सीडीएम मॉडल कहते हैं उसे lambda cold dark matter model. वो सबसे बड़ा फेलियर है उसका सीडीएम मॉडल। गैलेक्सी के सेंटर से हम लोग बाहर जाते हैं तो डार्क मैटर डेंसिटी को किस तरह से एक्सप्लेन करता है, वो बहुत बड़ा फेलियर है। तो सबसे पहले ना सिर्फ Bose Einstein condensate of dark matter model explaining all those success जो कि सीडीएम मॉडल के हैं, इनफैक्ट उसके फेलियर को भी एक्सप्लेन कर रहा है। अब इस पॉइंट पे ये कह देना कि dark matter Bose Einstein condensate ही है वुड बी रॉन्ग, बिकॉज इसके ऊपर बहुत सारे काम चल रहे हैं। लेकिन अभी तक जो भी प्रूफ आ रहे हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इससे हमको ये पता चल रहा है कि हमारी अंडरस्टैंडिंग डार्क मैटर और यूनिवर्स के बारे में थी वो चेंज हो रही है, क्योंकि ये पिक्चर डार्क मैटर की यूनिवर्स के इवोल्यूशन को बहुत तरीके से चेंज कर देगी, जिसकी वजह से हमको पता नहीं आगे क्या रिजल्ट मिल सकते हैं। ये एक बहुत एक्साइटिंग फील्ड है अभी और बहुत सारे नए नए प्रोग्रेस होने वाले हैं and I am quite excited for that, और मैं श्योर हूँ आप भी एक्साइटेड होंगे। Share this fact.